विद्युत जामवाल का धमाका। जी हाँ दोस्तों, क्रैक के बारे में इतना ही बोल सकता हूँ मैं कि बेस्ट एक्शन थ्रिलर, थ्रिलर से ज़्यादा एक्शन मूवी मैं कहूँगा। Arjun Rampal was good, but इन दोनों की जो आपस में टकराव है, एक्चुअली मैं तो कहूँगा हीरो को तगड़ा विलन मिला है। जी हाँ दोस्तों, अगर NORA की भी बात करूँ, एमी की भी बात करूँ, लेकिन overall this is one man show according to me, that is Vidyut. बस अब सपोर्ट करना है भाई फैंस ने इस Film को। देखो भाई, स्टोरी वाइज अगर आप बात करें तो हमने ट्रेलर के वक्त बात करी है ऑलरेडी, ट्रेलर रिव्यू में पूरा डिटेल। मैं सिर्फ मेरा एक्सपीरियंस बताऊंगी कि क्या एक्सपीरियंस था। तो मैं एक ही बात बोलूँगा कि ये Film जिस तरीके से बनाई गई है और जिस तरीके से लोगों ने इस Film से एक्सपेक्टेशंस स्पेशली जामवालियंस ने किया है, वो सब आपको मिलने वाला है। क्योंकि मैं ये कहूँगा कि विद्युत जामवाल का जो एक्शन अवतार ये है ना, ये फोर्स कमांडो 1 2 3 इन सब से हटके मुझे तो लगा मेरे भाई। और विद्युत जामवाल सर के बारे में एक ही बात करूँगा, अगर आप उनके एक्टिंग के बारे में बात करना चाहते हो तो खुदा हाफिज़ में उन्होंने जो लोग बार बार बोलते थे एक्शन स्टार है, एक्शन स्टार है, उनको जवाब दे दिया था। खुदा हाफिज़ पार्ट 1 था ना, आपने देखी होगी वो, उसमें एक्टिंग क्या होती है, उसमें एक्शन कम एक्टिंग ज़्यादा थी अगर आप कट टू कट देखें तो। एंड this Film is यार, मैं सीरियस, सीरियसली बोलूँ, ये अच्छे खासा प्रमोशन भी इस Movie का किया इन लोगों ने। I just hope कि विद्युत के फैंस टूट पड़े मेरे भाई इस Film को। ये आपको सीरियसली बोल रहा हूँ, एक मसाला एंटरटेनर, वो बोलते ना एक एक्शन Movie एकदम बस जो चाहिए आपको ये वही है। और आई, I think मैं तो यही होप कर रहा हूँ, प्रे कर रहा हूँ कि विद्युत सर को और एक बड़ा बैनर में कोई एक विलन का भी रोल मिले यार। He will be a great. I mean मुझे आज भी फोर्स 1 याद है भाई, जॉन अब्राहम को लिटरली रुला दिया था मेरे भाई। वो जो, और वो जो एंट्री सीन वगैरह था और जो लुक था ना, क्या बोलूँ मैं, क्या ही बोलूँ। मुझे तो एक टाइम पे जब कमांडो की अनाउंसमेंट हुई थी और कना-, कमांडो, उस टाइम पे ऐसा लगा था कि कमांडो में भी विलन का ही काम तो नहीं कर रहे। तो नहीं, मैं actually obviously as a hero protagonist he is very nice, but जब वो एंटागोनिस्ट बनेंगे ना भाई, विलन, तबाही हो जाएगी फिर। सो ओवरऑल ये Film बहुत अच्छी है भाई। देखो, जिन लोगों को एक्शन ड्रामा पसंद है, फुल ऑन एंटरटेनमेंट। और एक बात है, मुझे वो बात करने का जो अंदाज़ है ना, डायलॉग बाजी और स्टाइल विद्युत जामवाल का, मज़ा आ गया है यार। एक मैं तो हर ऑडियंस को बोलने वाला हूँ, चाहे आप किसी के फ़ैन हो ना हो, this Movie is for you. क्योंकि मैं बोल रहा हूँ ना, तगड़ा एंटरटेनमेंट मिलेगा भाई, मिस मत करो। बाकी मैं इतना ही कहूँगा भाई, अगर आप सच में, अगर आप सच में मिस करते हो ना ये Film, आपको जब आप बाद में देखोगे ना, आप रियलाइज़ करोगे कि यार समहाउ आपको रियलाइज़ हो जाएगा क्या, या फिर रिग्रेट करोगे आप कि यार देखनी चाहिए थी थिएटर में। सो don't miss it यार। ओके, 5 में से 4 रेटिंग्स, मज़ा आ गया बॉस।